Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हमारा टॉपिक है प्रजामंडल आंदोलन। तो देखिए, प्रजामंडल आंदोलन जो है वह क्यों हुआ, तो यहाँ पर अर्थ जानना जरूरी है कि प्रजामंडल का अर्थ होता है प्रजा का मंडल, यानी वहाँ पर प्रजा की भागीदारी होना, ठीक है। तो यहाँ पर प्रजा जो है इसको इम्पोर्टेंस दी गई जो कि अब तक नहीं दी गई थी। क्या था कि जो 1920 के दशक में जो ठिकानेदार थे, जागीरदार थे, वो लोग अत्याचार कर रहे थे आम जनता पर। तो यहाँ किसानों पर भी इतना अत्याचार हुआ जो हम लास्ट वीडियो तक पढ़ चुके हैं। तो किसानों द्वारा विभिन्न आंदोलन जो हैं वो चलाए जाते हैं और गांधी जी जो हैं वह पूरे देश में ही नेतृत्व करते हैं, स्वतंत्रता आंदोलन इनके द्वारा चलाया जाता है। तो इन्हीं के कारण जो है क्या होता है कि प्रजा में जागृति आती है। वहीं पर कुछ बुद्धिजीवी लोग जो होते हैं वो भी जागरूक करते हैं लोगों को कि अपने अधिकारों के लिए खड़े हो जाओ। तो उसी के लिए प्रजा का मंडल यानी प्रजा का संगठन जो है वह किया जाता है और जो भी अत्याचार होते हैं उनके विरुद्ध आंदोलन जो है वह शुरू होता है। इसी को कहते हैं प्रजामंडल आंदोलन। जो रियासतें थी उसमें उत्तरदायी शासन की स्थापना करना। तो हमने ये भी देखा कि जो अंग्रेज थे उन्होंने जो भी शासक थे, राजा थे, उनको अपने कंट्रोल में किया हुआ था और जो शासक थे वो प्रजा को अपने कंट्रोल में कर रखा था। तो यहाँ पर कुछ लोगों द्वारा जागृति जो है वह की जाती है, लोगों के अंदर भावनाएँ पैदा की जाती हैं कि देखिए तुम्हारे साथ क्या हो रहा है, तुम अपने अधिकार के लिए लड़ो, ठीक है। तो कुछ लोग जो हैं यहाँ पर आगे बढ़कर जो है इस कार्य को करते हैं और कहते हैं सभी से कि यहाँ पर जो भी रियासतें हैं यहाँ पर उत्तरदायी शासन की स्थापना की जाए। जिस तरीके से आज हम देखते हैं कि हम खुद अपना नेता चुनते हैं और हमें जहाँ सहूलियत होती है, जहाँ हमारे कार्य जो है नजर आते हैं कि ये हमारा कार्य कर सकता है, उसे ही हम क्या करते हैं, मंत्री बनाते हैं। तो उसी तरीके से कहा गया प्रजा को कि तुम लोग जो है वो अपना एक संगठन जो है इस तरीके से बनाओ और यहाँ पर जो है एक राजा का कंट्रोल ना होकर प्रजा के द्वारा ही एक ऐसा इंसान खड़ा किया जाए जो तुम्हारी सभी जरूरतों को पूरा करे और तुम्हारी बातें सुने। तो इसीलिए विभिन्न राज्यों की जो रियासतें थी वहाँ पर उत्तरदायी शासन की स्थापना करना, इसके लिए ये आंदोलन होता है, ठीक है। जो कि अंग्रेज जो थे वो भी ये चीज नहीं चाहते थे, राजा महाराजा भी ये चीज नहीं चाहते थे कि भाई हमारा जो कंट्रोल है वो प्रजा पर समाप्त हो जाए। तो कई जो रियासतें थी वो क्या करती हैं कि ये आंदोलन में भागीदारी जो है वो उनको सहन नहीं होती है। और आगे चलकर हम देखते हैं कि जब राजस्थान का एकीकरण होता है तो वहां भी कई रियासतें जो हैं वह भी नहीं मिलना चाहती थी। क्यों नहीं मिलना चाहती थी कि यदि वो मिल जाएँगी तो उनका कंट्रोल समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए राजस्थान के एकीकरण से पहले देखिए जो है आंदोलन होता है, जिसे हम प्रजामंडल आंदोलन कहते हैं। तो यहाँ पर आपको मेवाड़ प्रजामंडल, मारवाड़ प्रजामंडल की किस तरीके से कौन-कौन से जो है अधिवेशन हुए और किस किसने किए, किसने स्थापना की, किसने यहाँ पर अध्यक्षता की, ये सभी नाम आपको याद रखने होंगे। कौन-कौन सी सन जो बेहद जरूरी होंगी वो आपको याद रखनी है, वो मैं आपको बताती जाऊँगी। तो देखिए राजस्थान में स्वतंत्रता संघर्ष को हम तीन चरणों में बांट सकते हैं, ठीक है। एक तो 1927 से पहले का जो कि हम लोग पढ़ चुके हैं, और उसके बाद 1927 में, और नेक्स्ट जो है वो 1938 में, ठीक है। तो देखिए 1927 में अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद की स्थापना कहाँ की गई थी? बंबई में की गई थी। और कब की गई थी? 1927 ईस्वी में की गई थी, ठीक है। ये एग्जाम में पहले पूछा भी जा चुका है। 1938 में कांग्रेस का हरिपुरा अधिवेशन होता है, तो यहीं से उत्तरदायी प्रशासन के लिए आंदोलन स्टार्ट हो जाते हैं। और अध्यक्षता जो है वो कौन कर रहे हैं? सुभाष चंद्र बोस। कांग्रेस का हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं सुभाष चंद्र बोस। रियासतों में उत्तरदायी शासन की स्थापना के लिए प्रजामंडल के निर्माण के लिए क्या किया जाता है? आह्वान किया जाता है। सभी को बुलाया जाता है कि इसमें अपनी भागीदारी जो है वह दिखाएँ, ठीक है, ताकि रियासतों में उत्तरदायी शासन की स्थापना हो सके। सबसे पहले है मेवाड़ प्रजामंडल। तो यहाँ पर आपको क्या याद रखना है, जो भी प्रजामंडल हम पढ़ेंगे, एक तो स्थापनकर्ता कौन है, उसके बाद अध्यक्षता किसने की और कब की गई, तीन चीजें आप याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद जो है चीजें जो है वो थोड़ी सी समझाने की हैं, लेकिन ये तीनों चीजें जो है वो एग्जाम में पूछी जाती हैं। स्थापना का श्रेय है माणिक्यलाल वर्मा को जाता है। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसने की? माणिक्यलाल वर्मा ने की, ठीक है। स्थापन करता है ये, अध्यक्ष करता नहीं है। 24 अप्रैल 1938 को, देखिए 1938 जो है वो आप याद रखते हैं, लेकिन अप्रैल भी याद रखिएगा, एक एग्जाम में पूछा गया है मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना जो है वह किस मंथ में की गई थी, ठीक है। तो वहां पर था अप्रैल 1938, जून 1938, जुलाई 1938, इस तरीके से था। तो यहाँ डेट भले ही आप याद ना रखें, लेकिन अप्रैल 1938 याद रखिएगा। अध्यक्षता कौन करते हैं? बलवंत सिंह मेहता, ठीक है। कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे, स्थापनकर्ता अलग हैं, अध्यक्षकर्ता अलग हैं। उपाध्यक्ष भूरेलाल बयां करते हैं। 11 मई को क्या होता है, मेवाड़ सरकार ने इसे गैर कानूनी घोषित कर दिया और वर्मा जी को मेवाड़ से निष्कासित निष्कासित कर दिया। तो क्या कहा गया कि 24 अप्रैल में इसकी स्थापना होती है, यानी कि एक महीना भी नहीं हुआ होगा, 11 मई आती है तो इसको मेवाड़ सरकार जो है गैर कानूनी घोषित कर देती है। अब कोई भी सरकार जो है जहां उसका आधिपत्य था वो नहीं चाहती थी कि यहाँ पर प्रजा की भागीदारी हो, वही यहाँ इस क्षेत्र का कंट्रोल जो है वो अपने हाथ में रखे। तो क्या करती है, जो माणिक्यलाल वर्मा है इनको मेवाड़ से निकाल दिया जाता है। अब ये अपनी कार्यस्थली जो है वो बदल कर कहाँ अजमेर कर लेते हैं, अजमेर चले जाते हैं, वहाँ अपनी कार्यस्थली बनाते हैं। वर्मा जी ने वहीं पर एक पुस्तक निकाली अजमेर में, मेवाड़ का वर्तमान शासन, ठीक है। तो इनकी बुक का नाम भी आप बहुत अच्छे से याद कर पाओगे, क्योंकि स्थापनकर्ता कौन है मेवाड़ प्रजामंडल के? माणिक्यलाल वर्मा। तो इनकी पुस्तक का नाम भी है मेवाड़ का वर्तमान शासन। तो देखिए 2 अक्टूबर 1938 को प्रजामंडल ने सत्याग्रह किया। अब सत्याग्रह कर दिया। प्रथम सत्याग्रही जो है रमेश चंद्र व्यास थे, ठीक है। बहुत सारे लोग जुड़ते हैं जिसमें पहले सत्याग्रही हैं रमेश चंद्र व्यास। 26 जनवरी 1940 को उदयपुर में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। तो अब इन्होंने स्वतंत्रता दिवस जो है वो मना लिया 26 जनवरी 1940 को। तो यहाँ 26 जनवरी जो है यही डेट क्यों फिक्स की गई? क्योंकि हमें पता है कि सबसे पहले जो है हम लोगों ने पूर्ण स्वराज्य मनाया था 26 जनवरी 1930 को, ठीक है। 1929 में जो है वो पहला अधिवेशन जो है वह किया जाता है और लाहौर में रावी नदी के तट पर 26 जनवरी को हम पूर्ण स्वराज्य मना लेते हैं 1930 में। तो इसीलिए ये डेट जो है वो फिक्स की गई और उदयपुर में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया और ये डेट को ही हम लोग अब गणतंत्र दिवस भी मनाते हैं, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये डेट। 22 फरवरी 1941 को भूपाल सिंह जो कि यहाँ महाराज थे, इनके जन्म दिवस पर मेवाड़ प्रजामंडल से प्रतिबंध हटा लिया गया। एक तो इन लोगों ने सत्याग्रह कर दिया, आंदोलन जो है वो कर दिया और पूर्णतः स्वतंत्रता दिवस जो है वह भी मना लिया। तो अब क्या हुआ कि जो महाराज थे इनका आता है जन्म दिवस। तो जब इन लोगों का जन्म दिवस आता है तो कुछ खास तो ये करते ही हैं। तो इनको क्या है, इन्होंने मेवाड़ प्रजामंडल से क्या किया, प्रतिबंध जो है वो हटा लिया। तो अब इनके हटाने के बाद 25 और 26 नवंबर 1941 मेवाड़ प्रजामंडल का पहला अधिवेशन जो है वह होता है कहाँ, उदयपुर में, जहाँ पर स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। और इसकी अध्यक्षता, ये डेट जो है वो इम्पोर्टेंट है, ठीक है, कि 25 से लेकर 26 नवंबर 1941 दोनों दिन मेवाड़ प्रजामंडल का पहला अधिवेशन होता है उदयपुर में। अध्यक्षता कौन करते हैं, माणिक्य लाल वर्मा। अब देखिए हमने पहले क्या पढ़ा था कि मेवाड़ प्रजामंडल जो है उसकी स्थापना किसके द्वारा की गई, माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा, ठीक है। वहां अध्यक्षता जो है वह माणिक्यलाल वर्मा ने नहीं की थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अध्यक्षता जो है किसकी, मेवाड़ प्रजामंडल के पहले अधिवेशन की, इसकी कौन कर रहे हैं, माणिक्यलाल वर्मा। तो ये याद रखना है। उद्घाटन करते हैं जेबी कृपलानी। तो मैंने आपको बताया कि यहाँ दो जो डेट हैं वो तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब गई की गई वो डेट, और पहला अधिवेशन कब होता है ये वाली डेट, ठीक है। उद्घाटन करता जो है कौन करते हैं, जेबी कृपलानी। वहीं पर खादी प्रदर्शनी का उद्घाटन किया जाता है, तो यहाँ पर विजय लक्ष्मी पंडित जो हैं ये उद्घाटन करते हैं।
पूरे देश में देखिए 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन जो है वो चल ही रहा था, तो मेवाड़ प्रजामंडल जो है इसने भी इसमें पार्टिसिपेट किया। कई जो नेता थे वो भी गिरफ्तार होते हैं। तो अब पूर्णतः जो आजादी जो है वो इन लोगों को चाहिए थी, क्योंकि प्रजा जो है वह संगठित हो चुकी थी। जो भी रियासतें थी वहां पर प्रजा का शासन रहे, इस तरीके से ये कार्य जो है वो किए जा रहे थे। तो सभी नेता जो हैं यहाँ गिरफ्तार होते हैं। मेवाड़ प्रजामंडल जो है भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लेती है। साथ में वर्मा जी की जो पत्नी है नारायणी देवी वर्मा और इनकी पुत्री है सुशीला, ये भी जेल गई थी। 31 दिसंबर 1945 से 1 जनवरी 1946 अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद, जिसकी स्थापना जो है 1927 में हुई थी, इसका अधिवेशन जो है उदयपुर में होता है। अब इसका भी अधिवेशन हो जाता है उदयपुर में और यहाँ अध्यक्षता करते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। और भूरेलाल बयां जो कि उपाध्यक्ष थे किसके, मेवाड़ प्रजामंडल के, इन्हें सराड़ा किले में नजरबंद किया गया, ठीक है, जो कि मेवाड़ का काला पानी के नाम से जाना जाता था। तो याद रखिएगा, सराड़ा किले में मेवाड़ प्रजामंडल के अंतर्गत किसे नजरबंद किया गया था, भूरेलाल बयां को। महाराणा ने के एम मुंशी को अपना संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया और नया संविधान बनाया। तो यहाँ पर अब के एम मुंशी जो हैं इनको नया संविधान बनाने के लिए संवैधानिक सलाहकार जो है वो नियुक्त किया जाता है। 23 मई 1947 को प्रताप जयंती के अवसर पर लागू किया गया, जिसे प्रजामंडल ने जन विरोधी बताया। 18 अप्रैल 1948 को उदयपुर का राजस्थान में विलय हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेवाड़ प्रजामंडल के अंतर्गत उदयपुर का राजस्थान में विलय हो जाता है 18 अप्रैल 1948 को। नेक्स्ट देखिए जयपुर प्रजामंडल, इसकी स्थापना जो है 1931 में कर्पूर चंद पाटनी ने जयपुर प्रजामंडल की स्थापना की, ठीक है। तो जयपुर प्रजामंडल की स्थापना 1931 में होती है कर्पूर चंद पाटनी के द्वारा। और वहीं पर 1940 में जाकर जो है जब इसकी सहमति मिल जाती है तो यहाँ पर अध्यक्षता जो है वह हीरालाल शास्त्री करते हैं। तो ये चीज याद रखिएगा। तो 1931 में जब जयपुर प्रजामंडल की स्थापना कर ली जाती है तो इसका कार्य जो है वो केवल समाज सुधार ही रहा था। लेकिन क्या होता है कि यहाँ की सरकार को लगता है कि ये लोग जो हैं वो आंदोलन कर देंगे, मेरा तो यहाँ पर अधिकार ही समाप्त हो जाएगा। तो जो भी यहाँ से जुड़ते हैं लोग, हीरालाल शास्त्री, चिरंजी लाल अग्रवाल, कर्पूर चंद पाटनी, ठीक है, दौलतमल भंडारी, इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो इसके विरोध में जो जयपुर है इस शहर में क्रांति जो है वह होती है, क्रांति या आंदोलन जो है वो होता है, लेकिन आखिरकार में सरकार को इनकी बात जो है वो माननी पड़ती है और बातचीत के लिए तैयार हो जाते हैं। तो हम ये देखते हैं कि अगर हम चाहते हैं, जनता अगर चाहती है कि वह अपनी भागीदारी दिखाए और अपने आप को वो साबित करे। तो कोई भी अगर सरकार जो उसका शोषण कर रही है वह उसको झुकना ही पड़ता है। तो यहाँ पर भी सरकार जो है वह प्रजामंडल के नेताओं से बातचीत करने के लिए तैयार हो जाती है और इन दोनों ही पक्षों में समझौता हो जाता हो जाता है, ठीक है। और जितने भी, जो भी यहाँ पर कार्यकर्ता थे जिनको गिरफ्तार किया गया था उनको रिहा कर दिया जाता है। फिर उसके बाद 1940 में जो पंडित हीरालाल शास्त्री हैं, जो कि यहाँ प्रजामंडल के अध्यक्ष बन जाते हैं, और वो क्या करते हैं, राज्य भर में प्रजामंडल की कई शाखाएँ जो वो खोल देते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम पढ़ेंगे नोट्स के द्वारा, जिससे कि हमें और भी चीजें समझ में आए। 1936 में जमनालाल बजाज और हीरालाल शास्त्री के प्रयासों से पुनर्गठन किया जाता है और यहाँ अध्यक्ष जो है चिरंजी लाल मिश्र को बनाया जाता है। वहीं 1938 में जमनालाल बजाज जो हैं वो अध्यक्ष बनते हैं, ठीक है। प्रजामंडल द्वारा सत्याग्रह आंदोलन चलाया जाता है। मैंने आपको बताया कि सत्याग्रह का संचालन जो है वो बलवंत सांवलराव देशपांडे करते हैं, गुलाब चंद कासलीवाल, कर्पूर चंद पाटनी, दौलतमल भंडारी, ठीक है। तो इनको गिरफ्तार जो है वो कर लिया जाता है। श्रीमती दुर्गा देवी शर्मा के नेतृत्व में महिला सत्याग्रहियों के जो प्रथम जत्थे में इनकी भी गिरफ्तारी हो जाती है। तो ये सब अपनी मांगों को लेकर जो है ये प्रजामंडल की स्थापना करना चाहते थे, तो ये चीज जो है वहां की सरकार को नहीं सही लग रही थी, तो इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। आखिरकार में इनकी बातों को मान लिया जाता है। तो मैंने आपको बताया था कि जो भारत छोड़ो आंदोलन हो रहा था तो वहां पर जो जयपुर जो था, यहाँ पर जयपुर ने भी यहाँ भागीदारी दिखाने की कोशिश की और ये भी शामिल हुआ। तो इसी वजह से यहाँ पर जयपुर प्रजामंडल के दो वर्ग जो हैं वो बन जाते हैं। एक वर्ग जो कि अपने आप को अखिल भारतीय आंदोलन के साथ में रहना इसको पसंद था, और दूसरा जो है जिसका नेतृत्व कौन कर रहे थे, हीरालाल शास्त्री। तो ये आंदोलन के पक्ष में नहीं थे, ठीक है। तो जेंटलमैन एग्रीमेंट होता है 1942 में। यहाँ पर ये एग्रीमेंट जो है वह होता है जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष हीरालाल शास्त्री। तो कंफ्यूज नहीं होना है, हीरालाल शास्त्री जो हैं जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष हैं, और जबकि स्थापनाकर्ता जो है वो कौन है, कर्पूरचंद पाटनी। और दूसरी जगह जयपुर के जो प्रधानमंत्री होते हैं सर मिर्जा इस्माइल। तो इनके बीच में होता है समझौता। तो समझौता जो है वो क्या होता है कि जो भी युद्ध होगा इसके लिए राज्य सरकार जो है वो कोई भी यहाँ पर धन जो है उसकी सहायता नहीं करेगी। प्रजामंडल को राज्य में शांतिपूर्ण युद्ध विरोधी अभियान चलाने की स्वतंत्रता होगी। ब्रिटिश प्रांतों से आने वाला किसी आंदोलनकारी को प्रवेश करने पर यहाँ नहीं रोका जाएगा, ठीक है। ये जो है एग्रीमेंट यहाँ होता है और प्रजामंडल महाराजा के विरुद्ध किसी प्रकार की कोई भी कार्रवाई नहीं की जाएगी। तो ये समझौता जो है हो जाता है और इसकी जो शर्तें हैं वो देखिए क्या होती हैं, जयपुर प्रजामंडल भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं करेगा, ठीक है। तो जो हीरालाल शास्त्री का वर्ग था वो यह एग्रीमेंट करवाता है, जयपुर रियासत द्वितीय विश्व युद्ध में सहयोग नहीं करेगा। कुछ लोगों द्वारा इस समझौते का विरोध किया जाता है जो दूसरा वर्ग होता है, और आजाद मोर्चे का गठन किया जाता है। 1944 में जानकी देवी बजाज इस प्रजामंडल की बाद में जाके अध्यक्ष बनती हैं, ठीक है। और 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को जयपुर का राजस्थान संघ में विलय हो जाता है और यहाँ उत्तरदायी सरकार की स्थापना हो जाती है। तो जो राजस्थान का एकीकरण होता है वह उससे पहले जो भी घटनाएँ होती हैं वो सभी यही हैं, प्रजामंडल आंदोलन के तहत हम लोग पढ़ते हैं। तो इतना सीधे तरीके से जो है राजस्थान में जो रियासतें थी वो धीरे-धीरे जो है वो इतना अच्छे तरीके से, या ये मानिए कि ये लोग सीधे तरीके से नहीं मिली थी, बहुत सारी घटनाएँ हो जाती हैं, उसके बाद ये धीरे-धीरे करके मिल जाती हैं। और कई लोग तो ऐसे थे जो नहीं मिलना चाहते थे, फिर भी उन्हें जबरन जो है सिग्नेचर करने के लिए विवश किया जाता है। नेक्स्ट देखिए मारवाड़ प्रजामंडल। तो मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना 1931 ईस्वी में होती है। उससे पहले देखिए क्या-क्या होता है। मारवाड़ में राजनीतिक चेतना को उत्पन्न करने का श्रेय चांदमल सुराणा को जाता है। सबसे पहले यहाँ पर राजनीतिक चेतना जो है वह जगाई जाती है कि प्रजा जो है उसका संगठन जो है वह हो सके। 1920 में चांदमल सुराणा जय नारायण व्यास द्वारा मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना की जाती है। तो सबसे पहले मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना की जाती है चांदमल सुराणा द्वारा, ठीक है। अध्यक्ष यहाँ होते हैं दुर्गा शंकर। 1921 में मारवाड़ सेवा संघ जो है इसका नाम बदलकर रख दिया जाता है मारवाड़ हितकारिणी सभा। तो मारवाड़ सेवा संघ किसमें बदल गया? मारवाड़ हितकारिणी सभा में बदल गया। 1929 में जय नारायण व्यास ने मारवाड़ राज्य लोक परिषद की स्थापना की, ठीक है। ये पूछा जा सकता है मारवाड़ राज्य लोक परिषद की स्थापना किसने की? जय नारायण व्यास ने। व्यास जी की पुस्तकों को प्रकाशित किया गया मारवाड़ की अवस्था, पोपाबाई की पोल। तो जो जय नारायण व्यास थे इनकी पुस्तकें जो कौन सी हैं? मारवाड़ की अवस्था है और एक दूसरी है पोपाबाई की पोल। तो ये कुछ जो पुस्तकें हैं इनके नाम भी आप याद रखिएगा। 24 से 25 नवंबर 1931 को पुष्कर में, अजमेर में मारवाड़ राज्य लोक परिषद का अधिवेशन होता है, ठीक है। स्थापना पहले हो जाती है और उसके बाद 1931 को मारवाड़ राज्य लोक परिषद का अधिवेशन होता है, जहां पर अध्यक्षता चांदकरण शारदा करते हैं। और इस सम्मेलन में कस्तूरबा गांधी, काका कालेलकर तथा मणिलाल कोठारी भी उपस्थित होते हैं। 1931 में व्यास जी ने मारवाड़ यूथ लीग की स्थापना की। गणेशी लाल उस्ताद ने गरीबों की आवाज पुस्तक लिखी।
फिर देखिए 1932 में जोधपुर में स्वाधीनता दिवस मनाया गया। छगन लाल चौपासनी वाला ने तिरंगा झंडा लहराया। तो कुछ जो बीच में घटनाएँ हुई थी कि कब कब क्या हुआ था, ये चीजें जो है वो थोड़ा सा ध्यान में रख लेना। लेकिन इनकी स्थापना जो है, अध्यक्षकर्ता कौन है, ये चीजें तो आपको याद ही रखनी होंगी। जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना 1934 में होती है। अध्यक्ष जो है भंवर लाल सर्राफ जो बनाए जाते हैं, ठीक है। व्यास के जोधपुर घुसने पर पाबंदी लगा दी जाती है। बीकानेर के राजा गंगा सिंह ने जोधपुर के पीएम डोनाल्ड फील्ड को पत्र लिखकर एक पाबंदी हटाने की मांग की थी। अब ये लाइन याद रखना है आपको कि जो जय नारायण व्यास थे, इनके जोधपुर घुसने पर जो पाबंदी लगा दी जाती है और बीकानेर के राजा गंगा सिंह ने जोधपुर के पीएम डोनाल्ड फील्ड को पत्र लिखकर ये जो पाबंदी लगाई गई थी ये हटाने की मांग की जाती है, ठीक है। तो पत्र किसके द्वारा लिखा जाता है? बीकानेर के राजा गंगा सिंह के द्वारा लिखा जाता है। 19 जून 1942 को जेल में भूख हड़ताल जो है वो करते हैं और वहीं पर बाल मुकुंद बिस्सा की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है और इन्हें राजस्थान का जतिन दास भी कहते हैं। पूछा जा सकता है एग्जाम में राजस्थान का जतिन दास किसे कहा जाता है, तो बाल मुकुंद बिस्सा को कहा जाता है। तो देखिए यहाँ पर जो भी फैक्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। 1936 में कृष्णा दिवस शिक्षक दिवस के अवसर पर जोधपुर प्रजामंडल के कार्यकर्ताओं द्वारा कृष्णा दिवस जो है वो मनाया गया और भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जय नारायण व्यास को सिवाना किले में नजरबंद किया गया था। ये कुछ इंपॉर्टेंट लाइन है जो कि मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर लिख दी है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जय नारायण व्यास को किल, किस किले में नजरबंद किया गया था, तो वह सिवाना किले में नजरबंद किया गया था। तो देखिए इन सभी चीजों को आपको रटना ही पड़ेगा, बिना रटे यहाँ काम नहीं चलेगा। कुछ चीजें जो होती हैं केवल समझने की होती हैं और कुछ चीजें रटने की ही होती हैं। तो देखिए आप लोगों को जो रटना है वो यही है, प्रजामंडल आंदोलन में यहाँ स्थापना कब होती है, किसने की, अध्यक्षकर्ता कौन है और कुछ एक दो जो डेट है वो भी आपको बीच में याद रखनी पड़ेगी और गिरफ्तारी किनकी होती है, कौन जो है समझौता कराते हैं, ये सब कुछ आप याद रखिएगा। तो पीडीएफ जो है वो आप लोगों के पास पहुंच जाएगी, तो बार-बार इन चीजों को अपने आंखों से निकालना है जिससे कि कोई भी क्वेश्चन आप एग्जाम में गलत ना करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.